हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेके आई हूँ, जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आज मैं आपको पानी के बारे में बताने वाली हूँ। पानी को जीवनदायिनी भी कहा जाता है। ये भी कहा जाता है जल ही जीवन है। इसलिए आज मैं आपको पानी के बारे में बहुत ही अच्छी बात बताने वाली हूँ कि पानी हमारे लिए कैसे उपयोगी हो सकता है। सबसे पहले तो सुबह सुबह हमें एक गिलास गर्म पानी ज़रूर पीना चाहिए, जिससे कि हमारा माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाता है और हमें ताजगी महसूस होती है और हमारे स्किन को एक अच्छा हाइड्रेट मिल जाता है। पानी को हमेशा हमें बैठ कर ही पीना चाहिए। पानी हमेशा सिप सिप करके थोड़ा थोड़ा करके हमें पीना चाहिए। जब हम पानी पीने लगते हैं तो देखेंगे कि आपकी स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम है, दाग धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, वो धीरे धीरे कम होने लगती हैं, क्योंकि हमारी स्किन हाइड्रेट होने लगती है, हमारी स्किन को भरपूर पानी मिलने लगता है, इसलिए हमारी स्किन चमकदार होने लगती है और बिल्कुल भी क्रिस्टल क्लियर हो जाती है। हमें मुस्कुराना भी है, पॉजिटिव थिंकिंग हमें रखना ही है। पानी को हमेशा कभी भी आप इकट्ठा ना पिएँ, पानी को हमें थोड़ा थोड़ा करके पीना चाहिए। पानी हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं जो हम ध्यान नहीं देते हैं। कभी भी पानी हमें खड़े होके नहीं पीना चाहिए और पानी कभी भी हमें इकट्ठा पूरी बोतल या पूरा जग करके नहीं पीना चाहिए, क्योंकि जब हम ऐसा करते हैं तो जो कुछ भी हम खाए रहते हैं वो सारा लिक्विड हो जाता है और हमें पूरा पोषक तत्व उसका नहीं मिल पाता है। ये ध्यान देना है कि हमें पानी थोड़ा थोड़ा करके बैठ के आराम से बिल्कुल पीना है। आपको जितनी प्यास लगी हो, एक गिलास, डेढ़ गिलास, आप उतना आराम से पानी पी सकते हैं। कभी भी ये ना सोचे कि हम बहुत सारा पानी इकट्ठा पी लें। आप दिन भर में थोड़ा थोड़ा करके पानी पीते रहें, फिर देखिए आपकी स्किन कैसे चमकदार बनती है। आप कितना भी फेशियल करा लो वो ग्लो नहीं आता है, क्योंकि हमारी स्किन डिहाइड्रेट हो जाती है, हमारी स्किन में पानी की कमी हो जाती है। जिस प्रकार से हम पेड़ को पानी देते हैं तो वो हरा भरा रहता है, उसी प्रकार से ये है, जब हम पानी पीते हैं तो हमारी स्किन भी हाइड्रेट हो जाती है और चमकदार बनती है। इसलिए पानी का बहुत महत्व है, हमें हमेशा पानी पीते रहना चाहिए। Thank you.